छोटे से गांव में श्याम नाम का एक लकड़हारा रहता था। लकड़ी काट कर वह आने घर का खर्च चलाता था। उसके घर के पास एक रूपा नाम का पड़ोसी रहता था। वह लालची और मतलबी था। वे दोनों एक ही जंगल में लकड़ियां काटते थे। एक दिन श्याम जंगल जाता है। वह एक तालाब के पास जाकर लकड़ी काटता है। लकड़ी काटते हुए उसकी कुल्हाड़ी तालाब में गिर जाती है। श्याम बहुत परेशान हो जाता है। और।